नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel education key eighty six पे। और आज हम देखने जा रहे हैं जनरल नॉलेज का सेट थ्री। जी हाँ, अभी तक हम लोगों ने सेट वन और सेट टू में देखा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि रेलवे से रिलेटेड है। और ये आज का जो हमारा सिनारियो है ये भी रेलवे से ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो कि आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और पूछे गए हैं। तो आज से नहीं, करीब दस साल पंद्रह साल का जो रिकॉर्ड है उन सब में ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसलिए ऐसे क्वेश्चन आपके सामने लाना और शेयर करना आप लोगों को मैं उचित समझा। तो अगर जिन बच्चों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो वो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ इस बेल के आइकन को दबा लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन उनको सबसे पहले मिल सके। और नहीं भी नोटिफिकेशन जाता है तो एटलीस्ट आप लोग तीन बजे शाम को रोज रेलवे जीके का क्यूज कराया जा रहा है, जो कि आप अटेंड कर सकते हैं हमारे इस चैनल पे। तो चलिए आज का क्यूज शुरू करते हैं और देखते हैं पहला सवाल क्या है। तो ये देखिए, पहला सवाल है railway staff college is situated at. Railway staff के लिए कॉलेज बनाया गया है, वो कहाँ स्थित है? ठीक है, रेलवे स्टाफ कॉलेज कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन आपके सामने है मुंबई, सिकंदराबाद, अहमदाबाद या बड़ोदरा। तो ऑप्शन है ये चार। आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट को आंसर कर सकते हैं, ठीक है। और जिन बच्चों को कमेंट नहीं करने आता है या फिर गलत सही कमेंट करते हैं वो प्लीज़ ना देखें वीडियो को, it's request to you, ठीक है। वो प्लीज़ दूर रहें हमारे इस चैनल से, क्योंकि यहाँ पढ़ने वाले बच्चे जुड़ रहे हैं तो उनको उनके लिए ही हम ये सब चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आप लोग प्लीज़ शेयर कर भी दीजिएगा अपने दोस्तों में जो तैयारी कर रहे हैं ग्रुप डी एल पी की, ठीक है। तो वीडियो को शेयर करना भी बहुत मस्ट है, इसलिए ताकि आपके दोस्तों तक जा सके ये मैसेज और ये क्यूज वो भी अटेंड कर सके, ठीक है। तो इसका आंसर है it's D Vadodara. जी हाँ, गुजरात में स्टाफ कॉलेज है रेलवे का। ये कहाँ है? वडोदरा एक सिटी है गुजरात की, वहाँ है स्थित railway staff college situated in Vadodara. और आंसर है आपका D. Where is the research design and standard organisation situated? Railway के लिए जहाँ पर रिसर्च किया जाता है, डिजाइन किया जाता है और स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन है वो, ठीक है। तो कौन से शहर में स्थित है? अनुसंधान, डिजाइन और मानक संगठन कहाँ स्थित है रेलवे का? ये रेलवे से ही रिलेटेड है, इसलिए रेलवे यहाँ पर नहीं लिखा मैंने क्वेश्चन में, ठीक है। पर इसका आंसर आप दीजिए, ठीक है। लखनऊ, बेंगलोर, आगरा या पुणे। नीचे कमेंट बॉक्स में जाके अपने आंसर जरूर कमेंट कीजिएगा ताकि सारा का सारा सॉल्यूशन आपको यहाँ से मिल सके। और देखिए इसका पीडीएफ भी हम लोग आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहे हैं, तो पीडीएफ भी जरूर डाउनलोड कीजिएगा, आप लोग पीडीएफ से पढ़ सकते हैं। ओके, चलिए, तो इसका आंसर है बच्चे it's a Lucknow. जी हाँ, लखनऊ यानी कि उत्तर प्रदेश के राजधानी है लखनऊ, और वहाँ पे ये रिसर्च, डिजाइन और स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन सिचुएटेड है इनका। चलिए अगला हमारा सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थान डीजल घटक वर्कर्स स्थापित किया गया है। ठीक है, डीजल घटक वर्कर यानी कि जो डीजल कंपोनेंट वर्कर वर्क होते हैं रेलवे के, वो कहाँ होते हैं, कौन से शहर में? जमशेदपुर, पटियाला, पेरम्बूर या फिर वारंगल। तो ऑप्शन आपके सामने है, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा इसके आंसर। देखिए जो पहला सेट है आप लोगों ने अगर नहीं देखा होगा वो जरूर देख लें, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेट था, ठीक है। और जो सेकंड वाला था जिसमें कि हम लोगों ने कल पढ़ा है मुख्यालय और उसके जोन के बारे में, ठीक है। तो डिवीजन वाले जो चैप्टर हैं, मतलब कितने, मैंने आपको बताया था कि टोटल सड़सठ डिवीजन है रेलवे के और सत्रह जोन है। तो जोन का तो बता दिया कि जोन कौन सा है और इसका मुख्यालय कहाँ है, पर अगर आपको डिवीजन के बारे में जाना है तो जरूर कमेंट बॉक्स में आंसर कमेंट कीजिएगा, सॉरी इसके बारे में कमेंट कीजिएगा कि हमें चाहिए, तो हम लोग लाके जरूर आपको प्रोवाइड करेंगे डिवीजन्स के बारे में भी, ठीक है। तो ये आज का जो क्वेश्चन का सिनेरियो है पूरा, ये रेलवे से रिलेटेड है और कौन से शहर में उनकी क्या क्या चीजें हैं, कौन से वर्क हैं, ये बताए जा रहे हैं, ठीक है। तो इसका आंसर है बच्चे it's B Patiala, Patiala from Punjab, okay, याद रखिएगा। देखिए क्वेश्चन एक उठकर आ गया है कि which zone is largest in Indian railway. Railway zone का सबसे बड़ा जोन कौन सा है, रेलवे इंडियन रेल का सबसे बड़ा जोन कौन सा है ये बताना आपको। केंद्रीय रेलवे यानी कि central railway, northern railway, eastern railway और वेस्टर्न रेलवे। तो देखो कल मैंने इसके बारे में जोन्स के बारे में डिस्क्राइब किया है आपको, ठीक है। तो आपको बताया भी था कि कौन सा सबसे बड़ा जोन है। तो बच्चे ये है आपका ईस्टर्न रेलवे, जी हाँ, जो पूर्वी रेलवे है, ठीक है, पूर्वी रेलवे जो है वो आपका सबसे बड़ा जोन माना जाता है रेलवे का, ठीक है। और ये कहाँ है, कौन से शहर में, ये बताया था मैंने आपको, ये कौन से स्टेट का है, तो ये है बच्चे आपके कहाँ पे इसका वो मुख्यालय कहाँ था ईस्टर्न रेलवे का, याद है? तो ये कमेंट आप कीजिएगा, ठीक है। वैसे मैं इसका बताऊंगा कि कहाँ पे है, देखता हूँ कि कितने बच्चों को याद है या नहीं, ठीक है। ईस्टर्न रेलवे कहाँ स्थित है उसका जोन बताइए, आप लोग जल्दी से नीचे कमेंट कीजिए। चलिए इसका आंसर आप जल्दी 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 फटाफट नीचे जाकर आप इसको आ, कमेंट कर सकते हैं। चलिए मैं आंसर वैसे बता देता हूँ, ठीक है। ये है ईस्टर्न रेलवे कहाँ है, तो कोलकाता में है, ठीक है, कोलकाता में है इसका मुख्यालय, ठीक है। चलिए हेडक्वार्टर जो कहते हैं। Railway station situated in the extreme south is, दक्षिण में सबसे लास्ट जो रेलवे स्टेशन है वो कौन सा है? चेन्नई में है, कोचिन में है, कन्याकुमारी में है, त्रिवेंद्रम में है, कहाँ है स्थित? Sorry, the railway station situated in the extreme south, चरम यानी कि अंतिम दक्षिण, यानी ठीक है अंतिम कह सकते हैं, चरम यहाँ पे कन्वर्ट हो गया हिंदी में, अंतिम दक्षिण एकदम लास्ट जो छोर है वो कौन सा कौन से शहर में है वो स्टेशन? तो बच्चे है वो कन्याकुमारी। जी हाँ, ये जम्मू से लेकर कन्याकुमारी तक एक ट्रेन चलती है, ठीक है, और जम्मू से लेकर कन्याकुमारी तक सबसे लंबी दूरी तय करने वाली ट्रेन है वो। उसका नाम भी मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में, ये तो आपको कमेंट करना ही पड़ेगा उस ट्रेन का नाम, ठीक है, और नहीं भी जानते होगे तो पिछले वाला वीडियो जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए ये हमारा अगला सवाल है कि a platform surrounded by rail line from the four side is called. अब बताइए ये क्या है? सभी चार तरफ से रेल लाइन से घिरा हुआ एक मंच क्या कहा जाता है? आंसर अपने कमेंट कीजिए। चलिए फटाफट आंसर कमेंट कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहे हैं अभी आगे। सभी चार तरफ से रेल लाइनें घिरे रहने का एक मंच यानी कि जो कहलाता है वो वो क्या कहलाता है बच्चे? तो वो कहलाता है आइसलैंड प्लेटफॉर्म, यानी कि द्वीप मंच, यानी कि इसको कहते हैं जो चार तरफ से रेलवे लाइनों से घिरा हुआ है, rail line from the four sides is called island platform. याद रहेगा आपको। चलिए इंपॉर्टेंट था इसलिए मैंने आपको शेयर किया है ये क्वेश्चन। और देखिए first underground railway metro railway started in which year, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये सबसे पहले कहाँ चलाया गया था ये भी आपको बताना है, ठीक है। चलिए तो इसका आंसर आप नीचे कमेंट कीजिए। और फर्स्ट अंडरग्राउंड रेलवे जो मेट्रो रेल चली थी वो चली थी नाइनटीन एटी फोर में, ठीक है, जो कि मेट्रो रेल चली थी। और ये सबसे पहले कहाँ आई थी मेट्रो रेल? तो कोलकाता, जी हाँ। चलिए Shatabdi express train is introduced in, कब हुई थी ये इंट्रोड्यूस, कब आया था शताब्दी एक्सप्रेस भारत में? चलिए बताइए इसका आंसर बताइए।
चलिए जल्दी फटाफट आंसर कीजिए इसका नीचे कमेंट बॉक्स में जाके। तो देखिए इसका आंसर मैं बता रहा हूँ, इसका आंसर बच्चे it's B उन्नीस सौ अट्ठासी। तो अभी तक जिन बच्चों ने क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर नहीं दिया है कि वो कौन सी ट्रेन है जो जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक जाती है, ठीक है। तो देखो एक तो है आपका विवेक एक्सप्रेस, ठीक है, ये कहाँ से जाता है? तो ये जाता है असम से, ये सबसे लंबी दूरी तय करता है, ठीक है। डिब्रूगढ़ जो है असम में, डिब्रूगढ़ डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। पर जो ट्रेन जम्मू से कन्याकुमारी जाती है उसका नाम आप सभी को बताना है, ठीक है। चलिए ये एक तो मैंने बता दिया जो सबसे लंबी दूरी, देखो ये जो ट्रेन है ना ये सबसे लंबा जाता है, जो कन्याकुमारी एक्सप्रेस है, जो विवेक एक्सप्रेस नाम है इसका, ठीक है, ये सबसे ज्यादा डिस्टेंस तय करता है। पर जम्मू से कन्याकुमारी कौन ट्रेन चलती है ये आपको बताना है। चलिए अगला हमारा सवाल है question number ten, Indian railway nationalise in which year? ये कब हुआ था नेशनलाइज, ये बताना है आपको। राष्ट्रीयकृत कब हुआ था भारतीय रेल? तो ये हुआ था बच्चे उन्नीस सौ पचास ईस्वी में। जी हाँ, उन्नीस सौ पचास में ये हुआ था राष्ट्रीयकृत, ठीक है। तो ये दस क्यूज थे आपके आज, और अब हम देखेंगे कुछ ऐसे क्वेश्चन जिसके आंसर हम चाहेंगे आप लोगों से, ठीक है। हम भी जुड़े रहेंगे आपके साथ, पर अब क्वेश्चन ऐसे आएंगे जो कि वन लाइनर होंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा इतने क्वेश्चन टेन क्यूज था। और अगला हमारा सवाल है जो कि आपके वन लाइनर है। चलो अब मैं उसका आंसर बता ही देता हूँ, ठीक है। जो जम्मू से कन्याकुमारी तक जाती है उस ट्रेन का नाम है हिमसागर एक्सप्रेस, याद रखिएगा हिमसागर एक्सप्रेस जो कहाँ से जाती है और टोटल डिस्टेंस कितना तय करती है, तो ये तीन हज़ार सात सौ नौ किलोमीटर की दूरी पूरी तय करती है, ठीक है। ये जम्मू तवी से कन्याकुमारी तक जाती है ट्रेन, ठीक है। फिर याद रहेगा। और एक कौन था बताया मैंने आपको, विवेक एक्सप्रेस, ठीक है, विवेक एक्सप्रेस जो कि डिब्रूगढ़ से डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी जाती है। ये सबसे लंबी, इससे भी ज़्यादा दूरी तय करती है, तीन हज़ार सात सौ नौ से भी ज़्यादा दूरी तय करती है ये ट्रेन, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा क्योंकि क्वेश्चन बनेगा इससे, ठीक है। इसका किलोमीटर बता दूं, चलो इसका किलोमीटर है four two three three kilometre, ठीक है, ये याद रखिएगा, सबसे लंबी दूरी तय करने वाली ट्रेन डिस्टेंस। पर ये कन्याकुमारी से जम्मू से जाती है ये हिमसागर एक्सप्रेस, ठीक है। चलिए अगला अब हमारा सवाल आता है ये वन लाइनर है, आपको आंसर करने हैं। मैं क्वेश्चन है यहाँ पे चार, हर स्लाइड पे चार क्वेश्चन है, आपको आंसर देते जाना है नीचे कमेंट में। तो चलिए ग्यारहवां क्वेश्चन है ये, ठीक है, ग्यारहवां क्वेश्चन है ये, और ये ग्यारहवां क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको करना है कि प्रथम राजधानी एक्सप्रेस कब और कहां से कहां तक चलाई गई थी। प्रथम राजधानी एक्सप्रेस, पहली राजधानी एक्सप्रेस कब और कहां से चलाई गई थी? तो बच्चे आंसर है ये एक मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को नई दिल्ली से हावड़ा के बीच गई थी, ठीक है, एक मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर, याद रखिएगा टाइम, और इसका दिल्ली से हावड़ा तक का कनेक्शन था। पहली राजधानी थी जो दिल्ली को राजधानी को और कलकत्ता को राजधानी यानी कि बंगाल की राजधानी को जोड़ा था इनने, ठीक है। चलिए ये एक सवाल हो गया। दूसरा जो सवाल है क्वेश्चन नंबर बारह, इसका आंसर आप लोग जल्दी दीजिए नीचे जाके। भारतीय रेल की बड़ी लाइन सर्वप्रथम सुपरफास्ट ट्रेन कौन सी है? भारतीय रेल की बड़ी लाइन यानी कि लॉन्गेस्ट लॉन्गेस्ट जो है, लॉन्गेस्ट लाइन जो है, लॉन्गेस्ट रेलवे लाइन, वो सर्वप्रथम सुपरफास्ट ट्रेन कौन सी है? तो आंसर है बच्चे राजधानी एक्सप्रेस ही है, ठीक है, सबसे लंबी लाइन है इसकी और सुपरफास्ट ट्रेन है ये पहली। अरे ये क्या, चलो शताब्दी एक्सप्रेस है। राजधानी एक्सप्रेस के बाद भारतीय रेल की दूसरी सर्वाधिक महत्वपूर्ण रेलगाड़ी कौन सी है? तो वो है शताब्दी एक्सप्रेस, सर्वाधिक दूसरी सर्वाधिक महत्वपूर्ण रेलगाड़ी जो है सबसे फास्ट चलती है, ठीक है। तीसरा हमारा है, चौथा क्वेश्चन है कि पहली शताब्दी एक्सप्रेस कब और कहां से चलाई गई थी? तो ये राजधानी का बताया मैंने आपको कि एक मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को नई दिल्ली से हावड़ा गई थी, पर पहली शताब्दी एक्सप्रेस जो है वो बच्चे आपकी गई थी दस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठासी को नई दिल्ली से झांसी। जी हाँ, झांसी कहाँ है? तो यू पी में पड़ता है, उत्तर प्रदेश में, जो कि नई दिल्ली से झांसी गई थी उन्नीस सौ अट्ठासी में दस जुलाई को। ओके, चलिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे चार। ये अगला है चार, भारतीय रेलवे की सबसे तेज चलने वाली रेलगाड़ी, तो शताब्दी एक्सप्रेस भारतीय रेल की सबसे तेज चलने वाली गाड़ी है। और यहाँ पे जो क्वेश्चन था, भारतीय रेल की सबसे बड़ी लाइन की सर्वप्रथम सुपरफास्ट ट्रेन है राजधानी एक्सप्रेस, ठीक है। ये देखिए राजधानी एक्सप्रेस सबसे तेज चलने वाली गाड़ी नहीं है, वो है शताब्दी, ठीक है। तो यहाँ पर राजधानी एक्सप्रेस के बाद भारतीय रेल की दूसरी सर्वाधिक महत्वपूर्ण रेलगाड़ी है वो, ठीक है, वो शताब्दी एक्सप्रेस। महत्वपूर्ण की बात हो रही है यहाँ, कंफ्यूज मत होइएगा। भारत में सबसे तेज चलने वाली जो रेलगाड़ी है वो कौन सी बच्चे? शताब्दी एक्सप्रेस। और जो सबसे महत्वपूर्ण और सबसे लंबी उसकी रेल लाइनें हैं तो वो है राजधानी की, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कि शताब्दी एक्सप्रेस की बोगियों में कौन सा क्लास होता है? तो ये क्लास होता है कुर्सी यान का, यानी चेयर में, चेयर वाला, ठीक है, चेयर वाला, चेयर चेयर होता है इसमें बैठने के लिए सिर्फ, उसमें स्लीपर वगैरह नहीं होते हैं, पर ये टोटली एसी फुल्ड होते हैं, ठीक है।
अगला सवाल है, शताब्दी एक्सप्रेस का नाम शताब्दी एक्सप्रेस क्यों रखा गया था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो ये आंसर है इसका, क्योंकि इसे पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की जन्म शताब्दी के अवसर पर आरंभ किया गया था, ठीक है, तो इसलिए इसका नाम शताब्दी एक्सप्रेस रखा गया, ठीक है। चलिए, नई दिल्ली से झांसी तक चली पहली शताब्दी एक्सप्रेस का विस्तार कब और कहां किया गया? नई दिल्ली से झांसी तक चली पहली शताब्दी एक्सप्रेस का विस्तार कब और कहां किया गया? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठकर आ रहा है। उन्नीस फरवरी उन्नीस सौ नवासी को भोपाल तक चलाया गया था, दिल्ली से भोपाल तक, ठीक है। नई दिल्ली से झांसी तक चली पहली शताब्दी एक्सप्रेस का विस्तार कब और कहां हुआ था? तो ये भोपाल तक किया गया, झांसी से इसको बढ़ा के भोपाल तक किया गया। दिल्ली से पहले झांसी जाती थी, अब दिल्ली से भोपाल तक जाती है। कब से हुआ? तो ये उन्नीस फरवरी उन्नीस सौ उनासी से। चलिए, ये क्वेश्चन है, डेक्कन उड़ीसी लग्जरी ट्रेन किनका संयुक्त उद्यम है? तो ये है बच्चे आपका भारतीय रेल और महाराष्ट्र पर्यटन का, ठीक है। डेक्कन जो है, डेक्कन लाइनें जो है वो महाराष्ट्र में चलाई जाती हैं और भारतीय रेल और महाराष्ट्र पर्यटन विकास निगम का ये एक बहुत ही बड़ा संयुक्त उद्गम है, ठीक है। और डेक्कन उड़ीसी लग्जरी ट्रेन का आरंभ कब हुआ है? तो सोलह जनवरी दो हज़ार चार को छत्रपति शिवाजी टर्मिनल से इसका आरंभ हुआ था, डेक्कन उड़ीसी, ठीक है, ओडिसी लग्जरी ट्रेन। नाम याद रखिएगा, ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पूछे गए हैं सवाल ये सब सारे के सारे, ठीक है। तो क्वेश्चन जरूर बनेगा आपके एग्जाम में बच्चे, ठीक है। और देखो मैं बच्चा बच्चा आपको सबको बोलता हूँ, ऐसा ये नहीं कि मतलब आप लोगों को बुरा तो नहीं लगता है उस चीज़ का, जरूर बता देना, क्योंकि एक बच्चे का कमेंट आया था, I mean एक सर का कमेंट आया था कि अभी बच्चा किसको बोलता है, सब तेरे बाप है यहाँ पे, ठीक है। तो अगर आप लोग ऐसा मानते हो तो गलत है वो डिसीजन, ठीक है। नहीं तो मैं आपको भाई बहन भी बोल सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है हमें, ठीक है, पर पढ़ाते समय निकल ही आता है, ठीक है, तो कोई इशू नहीं है यार, ठीक है। जिनको प्रॉब्लम है वो प्लीज़ दूर रहें यहाँ से। चलिए, तो आंसर है बच्चे इट्स सोलह जनवरी दो हज़ार चार छत्रपति जी शिवाजी टर्मिनल से डेक्कन उड़ीसी लग्जरी ट्रेन का आरंभ हुआ है। तो अभी के लिए तो देखा, अभी तक के लिए इतना ही था हमारे इस क्यूज में। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, और आपके एग्जाम के लिए आपको बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण जो हमने टॉपिक दिए हैं रेलवे से उसको जरूर एक बार पढ़िएगा और पीडीएफ जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा इसका, ठीक है। पीडीएफ एक बार जरूर नीचे जाके डाउनलोड कर लीजिएगा और पूरा का पूरा आप क्वेश्चन जो है एक जगह नोट्स करके रखिए। आप पूरा पीडीएफ नोट्स जो है अपने प्रिंट आउट करा के रख सकते हैं कि एग्जाम के लास्ट टाइम पर आप देख सको, ठीक है। तो हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे एक अलग वीडियो में अगले, जो कि सेट नंबर होगा चार, ठीक है। Bye bye.